नई संसद के उद्घाटन के दौरान राजदंड, Sengol, भी लोकसभा अध्यक्ष की कुर्सी के पास लगाया जाएगा। यह वही Sengol है जिसे भारत में सत्ता हस्तांतरण के प्रतीक के रूप में लॉर्ड माउंटबेटन ने नेहरू को दिया था। यह वही माउंटबेटन है जिनकी ब्रिटेन में खौफनाक तरीके से हत्या कर दी गई थी। आइए जानते हैं पूरी कहानी। साल 1980 के दशक में आयरिश रिपब्लिकन आर्मी उत्तरी आयरलैंड में ब्रिटेन के शासन का जोरदार तरीके से विरोध कर रही थी। आईआरए का यह विरोध खूनी हिंसा में बदल गया। साल उन्नीस में 27 अगस्त के दिन आयरे के हमलावरों ने भारत में अंग्रेजों के आखिरी गवर्नर लॉर्ड माउंटबेटन की हत्या कर दी। लॉर्ड माउंटबेटन ब्रिटेन के राजकुमार फिलिप के चाचा थे। दूसरे विश्वयुद्ध के हीरो रहे लॉर्ड माउंटबेटन हमले के समय एक मछली पकड़ने वाली नाव पर सवार थे। कई दिनों की बारिश के बाद अच्छा मौसम हुआ था और माउंटबेटन घूमने के लिए निकले थे। उनकी नाव को अभी सफर शुरू किए पंद्रह मिनट ही हुए थे, उसमें रखे बम में विस्फोट हो गया। इस बम में धमाका आयरे के दो सदस्यों ने किया था। ये उत्तरी आयरलैंड को अलग देश बनाना चाहते थे। बम हमले के एक प्रत्यक्षदर्शी ने न्यूयॉर्क टाइम्स को बताया था, लॉर्ड माउंटबेटन की नाव वहां कुछ ही समय पहले पहुंची थी और अगले मिनट वो कुछ ऐसे हो गई जैसे माचिस की तीलियां पानी पर तैरती हैं। इस हमले के दौरान नाव पर माउंटबेटन, उनकी बेटी पैट्रिशिया, उनके पति लॉर्ड जॉन ब्राबोन, उनके दो जुड़वां बच्चे भी मौजूद थे। ब्रिटेन की सरकार और आईआरए के बीच साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में बेलफास्ट समझौता हुआ और इस हिंसा का अंत हो गया जिसमें 3600 लोगों की जान गई थी।